देखिए, आपका स्वागत है इस वीडियो रिकॉर्डिंग में। बहुत से लोग जो हैं ब्राज़ीलियन गिरी के बारे में बहुत पूछते हैं, तो ये जीनोमिक है। ब्राज़ीलियन गिरी जो है ये जीनोमिक हमारे यहाँ के ये जो है चार हज़ार देते हैं एक लैक्टेशन में, दस महीने में मिल्क को। और ये जो है ये सत्रह हज़ार बीस हज़ार, मतलब इसके एनिमल्स जो है पचास पचास लीटर पर डे के हिसाब से दूध। इसके एम्ब्रियो भी अवेलेबल है इंडिया में। इसके एम्ब्रियो जो इम्पोर्ट कर रहे हैं वो उड़ीसा में है और उनका नंबर eight two four nine five zero six two eight seven. आप इनसे संपर्क करिए, उड़ीसा में ये एम्ब्रियो बेचते हैं इसके। तो ये बहुत अच्छी बात है कि लोग अब जो है मिल्क प्रोडक्शन से एनिमल प्रोडक्शन की तरफ जा रहे हैं। मिल्क प्रोडक्शन में इतना धंधा नहीं है जितना कि एनिमल प्रोडक्शन में है, क्योंकि हमारे यहाँ लेबर बहुत चीप है, इंसेमिनेटर भी मिल जाते हैं और आपके पास सिलेंडर है और बीज है तो आप बहुत तमाशे कर सकते हैं। मैं तो ब्राज़ीलियन गिरी का सीमेन यूज़ कर रहा हूँ अपनी गाँव पर, और उसमें मैंने दस ब्राज़ीलियन गिरी के ख़रीदे थे सीमेन अनसेक्स, और वो सीमेन जो थे दस में से मतलब पाँच में प्रेगनेंसी हो गई। अभी दस में दस में हर महीने ख़रीदता हूँ, बीस हज़ार के ख़रीद लेता हूँ। देखिए ऐसा है, मैं तो रिटायर्ड प्रोफेसर हूँ और मेरा काम जो है यही वेटरनरियन को दिशा निर्देश देना है। मैं जो अगली सोचता हूँ, मैं अगली बात सोचता हूँ। मैं डॉक्टरी में डॉक्टर तो उसी दिन की सोचता है, पर मास्टर मैं मास्टर हूँ और मास्टर जो है वो पच्चीस साल आगे की सोचता है। तो बड़ी जल्दी आप देखेंगे कि लोग जो है जो मिल्क प्रोडक्शन में आएंगे वो ऐसी गाय रखना चाहेंगे जो कि तीस लीटर, बीस लीटर, पच्चीस लीटर का दूध देती है, और ये बहुत संभव है और इसको बहुत लोगों ने संभव करके ही दिया दिखाया। इसका एक एग्जाम्पल हर्ष जी हैं जो पटना में हैं, इनका नंबर नाइन ज़ीरो तीन सौ तेरह सत्तर एक सौ चौहत्तर है। यंग है ये, इन्होंने कभी कई लाख की मतलब करीब बीस लाख रुपए इन्हें लगाया है एनिमल खरीदने में, और ये अत्यंत सुखी है। इनसे आप संपर्क कर सकते हैं, नंबर मैंने आपको बता दिया। और ये जो है इनका वीडियो भी है, वो आप देख लीजिए मेरे वीडियोज़ में। अब दूसरी बात यह है कि मैं ज़्यादातर ऐसे प्रश्नों का उत्तर देता हूँ जो कि मेरे कमेंट्स में लोग आप पूछते हैं। तो मिनरल मिक्सचर के बारे में कहा है कि मैं मिनरल मिक्सचर कौन सा खिलाता हूँ। मिनरल मिक्सचर जो है वो देखिए दो तरह का होता है, एक तो चिलेटेड होता है। चिलेटेड मतलब वो जो है वो आसानी से शरीर में घुस जाएगा, और दूसरी बात है कि रिप्रोडक्शन के लिए तो उसमें फास्फोरस होता है जो भी है। और मिनरल मिक्सचर नहीं होता, मिनरल और विटामिन्स होते हैं, ये vitamin and mineral, vitamin and minerals होते हैं। तो इनको विटामिन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, विटामिन डी की और विटामिन ए की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, बाकी सब विटामिन ये बना लेते हैं। विटामिन एच की भी ज़रूरत पड़ती है, वो उसको बायोटीन कहते हैं या बी सेवन कहते हैं, तो वो खुरों पैरों के लिए, थन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो वो बायोटीन में बायोटीन में इकोटास की गोली है, इकोटास की गोली दे दीजिए, एक गोली में दस एम जी होता है। तो अगर आपकी गाय दूध दे रही है तो बीस एम जी दीजिए, अन्यथा आप दस एम जी एक गोली रोज़ उसे दे सकते हैं। तो उससे आपके अडर हेल्थ ठीक रहेगी, उसके खुर वगैरह ठीक रहेंगे। ये बायोटीन जो है ह्यूमन में भी दिया जाता है, जब नाखूनों की कोई परेशानी होती है तो उसमें इसको देते हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है, ब्राज़ीलियन एम्ब्रियो का मैंने आपको बता दिया कि ये थोड़े कॉस्टली है, पर इंडिया में आके ये बेच रहे हैं। अब इनका मार्केट यहीं पे खुल रहा है। अब यह है कि जीनोमिक सीमेन, भाई ऐसा है, मैंने जीनोमिक का बता दिया, मैं जेनेटिक इंजीनियरिंग पढ़ाता हूँ। जो सीक्वेंस होती है, जैसे कंप्यूटर होता है वो ज़ीरो वन पे चलता है, जो डीएनए जो है इसमें चार बेसिस होते हैं, उसके बेसिस पे चलता है। तो इसमें न्यूक्लियोटाइड होते हैं, ग्वानिन, साइटोसिन, थायमीन। तो ये ये ये, ये इनकी सीक्वेंस जो होती है उसी के हिसाब से गुण इसके, उसी के हिसाब से प्रोटीन बनती है, उसी के हिसाब से गुण बनते हैं। तो जीनोमिक हर प्रकार के हैं, आप जैसा जीनोमिक लेंगे उसी प्रकार का आपको जो है मतलब वो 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 ही गुण उसमें से। मान लिया आपके थन छोटे हैं तो आप थन बड़े वाला ले लीजिए, यदि आपके थन में पैरों की दिक्कत है तो फिर उसको ले लीजिए। अगर आपकी गाय जो है ट्रंक रोलिंग करती है तो आपको देखना पड़ेगा कि मुझे कौन सा ज़्यादा दीवानगी दूध के पीछे मत खाइए। दूध का तो ठीक है, सभी जानवर, सभी जितने भी जानवर हैं अब दूध देने वाले दुनिया भर में, वो पैंतीस और चालीस लीटर से ऊपर ही देते हैं एवरेज। इसराइल का एवरेज पैंतीस है, अमेरिका का एवरेज जो है वो तीस है। और हम जितना दूध पाँच मिलियन, पाँच सौ मिलियन गाय से पैदा करते हैं, अमेरिकन जो है उतना दूध जो है वो टेन मिलियन का उससे कर देते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ एवरेज जो है तीन के करीब आता है देसी गाय का, उनका तीस है। तो आप इस बात को समझ लीजिए, इसमें ज़्यादा शान मारने की ज़रूरत नहीं है, लंबा रास्ता है। वो लोग इस चीज़ को करीब काफ़ी दिनों से कर रहे हैं। बस, बस मतलब यह है कि जो जीन्स एनालिसिस है अब वो सस्ती हो गई है, इसमें जीन में कोई हेरा फेरी नहीं करते हैं, वो तो ट्रांसजेनिक्स होते हैं, वो भी एनिमल्स आ रहे हैं जिसमें कि मतलब वो लैक्टोज ही नहीं होगा या जो इनको गर्मी नहीं लगी, वैसे एनिमल्स भी आ रहे हैं, पर ये जीनोमिक्स हैं, मतलब इसमें जो है वो जीन की वो देख के बता देते हैं कि सीक्वेंस देख के कि इसमें क्या प्रोबेबिलिटी है, और वो बचपन में ही उसके बच्चे का बता देते हैं। तो इसमें ज़्यादा माथा पच्ची मत करिए, जो आपको मिल जाता है ले लीजिए, क्योंकि चक्कर ये है जो जीनोमिक है उसका सीमेंट कॉस्टली है और वो दस बारह लेंगे तो वो दे देंगे आपको आके, नहीं अन्यथा इसका मिलना मुश्किल हो जाता है। तो इसके बारे में जो भी हो आप ए बी एस की वो देख लीजिए वेबसाइट, उसमें है ये। पर सारी दुनिया जो है इस वक्त जीनोमिक एनिमल्स पैदा कर रही है। और वैसे मैं आपको ये भी बता दूं, यहाँ हापुड़ से मैं जो सीमेंट सेंटर है इसमें देसी गायों का भी, देसी ब्रीड की गायों का भी जो ब्लड है उनके बछड़ों का वो फॉरेन भेजा जा रहा है कि वो उनकी भी जीनोमिक टेस्टिंग किया है। ये जो, जो ये पंचर जोड़ना पकौड़े बनाने से कुछ नहीं होना है, इसमें पढ़ाई करनी पड़ती है काफ़ी ज़्यादा। मैं तो B B S C, M B S C, P H D हूँ, पर मैं जब ये जेनेटिक इंजीनियरिंग पढ़ाने लगा बी टेक बायोटेक को, तब मेरे समझ में आया कि ये क्या क्या है सारी दुनिया। अब मैं रिटायरमेंट तो मेरा हो गया था दो हज़ार चार में, पर मैं पढ़ाने चला गया, तब फिर मुझको अब पढ़ाने चला गया या पढ़ने चला गया वो तो खैर दूसरी बात है, पर मैंने फिर इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग को पढ़ा और पढ़ाया तो मुझे इसके बारे में कुछ पता चल गया। फिर मैंने देखा कि ये तो बहुत ही विकट साइंस है और इसमें बहुत पैसा लगता है और बहुत बुद्धि लगती है, तो फिर मैंने वेटनरी के फील्ड में मैं आ गया। तो मैं अभी भी आपको ये बता रहा हूँ कि जो कुछ होना है जीनोमिक से ही होना है। ये, ये जीनोमिक जो है ये इसके गिरी के अवेलेबल है और किसी ब्रीड के जीनोमिक अवेलेबल नहीं है। तो वो ब्रीड जो है वो छः सात लीटर ही ऑन एवरेज देती है। मैं छोटी मोटी बात नहीं करता हूँ। देखिए मैं पंद्रह यूनिवर्सिटी में मैंने तीन सौ साहिवाल रखी है, तीन सौ के हर्ड में एवरेज जो था वो छः सात ही आता है। यहाँ कालसी में भी है, चार सौ एकड़ का फार्म है और उनके पास शायद तीन चार हज़ार तीन तीन सौ चार सौ जानवर है, तो वो रेड सिंधी है उसका भी छः सात आता है, जूनागढ़ में भी छः सात आता है। तो इसके ज़्यादा नशे में मत रहिए कि साहब वो ठीक है। फार्म में हम भी दिखाते थे कि भाई ये पंद्रह लीटर दे रही है, पर वो एक आधी एनिमल होता है पंद्रह बीस लीटर देने वाला, बाकी सब जो है छः सात देती है। फिर उसमें मेल पैदा हो जाते हैं। मुझे तो बड़ा दर्द होता था कि हर महीने में बहुत सारे मेल जो थे उनका ऑक्सीजन करता था। अब तो सेक्सी मैन आ गया है, तो सेक्सी मैन आ गया है पर ये गाय बछड़ा लगाती है। खैर वो दूसरा विषय है, पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इनके भी जीनोमिक कभी आ जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा सीमेंट मिलेगा। तो बहुत से लोग कहते हैं साहब अपने फार्म का वो दिखाइए। देखिए ये जो ब्राज़ीलियन गिरी है इसका सीमेंट दो हज़ार रुपये का आता है, तो और वो दस देते हैं, दस से कम देते हैं। मैं तो बीस हज़ार का हर महीने ख़रीदता हूँ। और ये कोई इंसेमिनेटर या कोई वेटनेरियन दो हज़ार रुपये का सीमेंट लेके जाएगा किसी के यहाँ, दो हज़ार का नहीं होता, वो पाँच हज़ार का हो जाता है, क्योंकि आप फिर उसके बाद उसमें दो बार भी इंसेमिनेशन करना पड़ जाएगा आपको। ज़्यादातर दो इंसेमिनेशन पर कंसेप्शन होता है, तो ये ऊंचा खेल है। पर जैसे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, सब बिल्डिंग में इन्वेस्ट कर दिया, ज़मीन में इन्वेस्ट कर दिया, दुकान में इन्वेस्ट कर दिया, तो उसमें तो आपको काफ़ी देर में पैसा मिलेगा। इसमें तो मैं कर रहा हूँ इन्वेस्ट, तो मुझे फ़ौरन प्रेगनेंसी हो जाती है तो मेरे बल्ले बल्ले उसमें तब मैं काय को किसी के दूसरे के जानवर देखने जाऊंगा, मैं तो किसी भी अच्छी हॉलस्टीन में लेके ये कर सकता हूँ। और एम्ब्रियोज है मेरे पास, मैं एम्ब्रियोज भी रखता हूँ, एम्ब्रियोज रख रखे हैं मैंने। मैंने पांच एम्ब्रियो खरीदे थे, दस हज़ार का एक है। अब देखिए उसमें से कितने हो जाते हैं, तो उसमें तो आप देसी गाय में भी रख सकते हैं। अभी हमारे यहाँ अब देखते हैं कितनी प्रेगनेंसी होती है, अभी दो महीने हुए हैं, उनको टेस्ट कर लेंगे। हाँ, तो ये है, ये बात है। ब्राज़ीलियन गिरी की हवा बहुत चल रही है। बहुत से लोगों ने कहा है कि आप बहुत नॉलेज देते हैं, नॉलेज का तो कोई अंत नहीं है, जो मेरे दिल में आता है वो मैं कहता रहता हूँ। ये दूध ब्याने के बाद बहुत सी भैंसें हैं, बहुत सी गाय दूध नहीं देती हैं, तो इनका ऐसा करिए कि इन्हें एक तो ट्रांसमिक्स पिलाइए और इनको हर हफ्ते, हर संडे को, हर मंडे को प्रगमा लगाइए। तीन बार प्रगमा लगाएंगे तो ये दूध ठीक देने लगे। दूध प्रगमा लगाने से दूध भी बढ़ जाता है, गायों में तो बढ़ जाता है। अब भैंसों में अगर वो ज़्यादा बदमाशी कर रही है तो आप वो प्रगमा लगा के उसके बाद जो है अड़तालीस घंटे बाद रिसेप्टल और लगा दीजिए। दो तीन दिन रिसेप्टल लगाएंगे तो वो ठीक हो जाएगी और ट्रांसफिक्स दे दीजिए। इसके बाद विटामिन एच की खुराक पूछिए लोगों ने। देखिए vitamin H, B seven, biotin ये सब एक ही होते हैं। ये खुर और लेफ्टी में की अंदर की लाइनिंग बनाने के लिए होते हैं। तो इसके इकोटास दे दीजिए आप, उसमें दस एम जी होता है, वो नॉन प्रेग्नेंट गाय में दस एम जी देते हैं और प्रेग्नेंट गाय में बीस एम जी, तो दो गोली दे दीजिए। ईस्ट भी होता है इकोटास में और उसमें कॉपर जिंक इत्यादि होते हैं, तो उसमें आपकी सारी दुविधा जो है दूर हो जाएगी अगर आप उसे देते रहेंगे तो आपका। दूसरी बात है, लोग अब गर्मी का सीज़न आ गया, बहुत पूछते हैं कि साहब चीचड़ के लिए क्या करें। तो चीचड़ के लिए मैंने बता दिया है कि टिक टैक आता है, टिक टैक इमिटाज है उसमें, जिसमें भी इमिटाज मिल जाता है, रीड भी आता है, टिक टैक भी आता है। तो ये वीकली आप लगाएंगे, इसको पानी में घोल के शरीर पर लगा दीजिए। जब ये सूख जाए, दो एम एल घोलते हैं शायद एक लीटर पानी, और शरीर पर लगा दीजिए। जब सूख जाए तो छोड़ दीजिए, इसको नहलाना नहीं है। हाँ, तो फिर उसके बाद हफ्ते बाद फिर लगाइए, दो तीन हफ्ते लगाएंगे तो आप इससे पीछा छुड़ा लेंगे। देखिए अगर कलीली हो गई या जिगर के कीड़े हो गए या राउंड वर्म्स हो गए तो आपके डेयरी का सारा प्रोग्राम धरा रह जाएगा। इसलिए इनको रेगुलरली, और टिक्स से तो बहुत नुकसान होता है, टिक्स हो जाए तो बबेसिया, थिलेरिया, एनाप्लाज्मोसिस हो जाएगा, आपके जो है वो सारा एनिमल जो है वो मर जाते हैं। थिलेरिया से तो बहुत जल्दी मरते हैं, उसमें मेरे वीडियोस है, बबेसिया से भी मरते हैं और सीजन में होता है। और एनाप्लाज्मोसिस बहुत ही खतरनाक बीमारी है, ट्रिप्नोसोमाइसिस, तो इनकी जांच करा लीजिए आप, और जांच नहीं भी कराते हैं तो आप जो है खून की जांच कराइए। हीमोग्लोबिन कम है तो इसी को सस्पेक्ट किया जा सकता है। जैसे बबेसिया है उसमें तो लाल पेशाब करती है, और सिलेरिया है उसमें एकदम 105 104 बुखार हो रहा है, 105 106 बुखार हो रहा है, मिट्टी खाने लगता है एनिमल। ट्रिप्नोसोमाइसिस में गोल गोल घूमने लगता है। तो इसके लिए मतलब आप देख लीजिए, मैंने दे रखा है। इसमें बबेसिया में बेरेनिल लगाते हैं, ट्रिप्नोसोमाइसिस में भी बेरेनिल लगाते हैं, एनामा एनाप्लाज्मोसिस बैक्टीरियल डिजीज है, इसमें इमिडोकार्ब लगाते हैं। तो इसके बारे में जो भी आपको पूछना हो एक्सपर्ट से पूछिए, ब्लड टेस्ट करा लीजिए और इससे ज़रा बच के रहिए। इसमें काफ़ी एनिमल्स जो है वो मरते हैं। अब यह है कि चीचड़ी का हो गया रिपीट ब्रीडिंग, ये सबसे बड़ी समस्या है। एक समस्या तो यह है कि साहब रिपीट ब्रीडिंग हो रही है, अरे छः महीने सात महीने तो बड़ी अच्छी डेयरी चलती है, पर जब वो रुकती नहीं है तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है। एक तो यह है कि आप अक्टूबर नवंबर दिसंबर यही मत कराइए, नहीं तो उसके बच्चे जो हैं वो सब गर्मी में ही पैदा होंगे और फिर मतलब उसके बाद फिर कंसेप्शन नहीं होता। इसके लिए जब आपकी गाय ब्याह रही है आप उसे ये टिफ्रोसेप लगाइए, तीन चार टिफ्रोसेप लगा दीजिए, और क्लोप्रोस्टिनॉल होता है प्रगमा, वो हफ्ते हफ्ते लगा दिए तो आपकी गाय जो है हीट में आना शुरू कर देगी। देखिए जब आपकी रिपीट ब्रीडिंग होगी तो मैस्टाइटिस भी होगी, तो फिर दूध भी कम होगा, तो फिर सारे बवाल होते हैं। दूसरी बात यह है कि बहुत से लोग गाय के संग भैंस भी रख लेते हैं, ये कहते हैं साहब वो दूध नहीं बिक रहा और साहब हम गाय भैंस का मिक्स करके बेचते हैं, हॉलिस्टीन का बड़ा। ऐसा अगर ना करें तो ठीक ही है। देखिए भैंस जो है वो हॉट एंड ह्यूमिड में रहती है और गाय जो है हॉट एंड ड्राई में रहती है, तो उनकी हाउसिंग बिल्कुल फ़र्क होती है। अब दो भैंस भी आपने रख ली, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। एक बताओ जितने की आप एक भैंस लाएंगे उतने में दो गाय आ जाएंगी आपकी, पहली बात तो ये। दूसरी बात है अगर आपको फैट की दिक्कत है और तो आप जर्सी पालिए और आप एसीलॉक दीजिए, अपने जानवर को एसीलॉक दीजिए, एसीलॉक एसीलॉक आप देंगे तो उसे तो वो दाना भी ज़्यादा खाएगी और उसका फैट और एस एन एफ भी ठीक हो जाएगा। इसके लिए आप हर्षवर्धन जी हैं जिनका नंबर मैंने बताया है nine zero three one three तीन सौ तेरह, नाइन जीरो तीन सौ तेरह और सत्तर एक सौ चौहत्तर है। तो ये बताएंगे आपको कि ये करीब बीस लाख के जानवर खरीद के लाए हैं और इनकी भी समस्या ये थी कि फैट और एस एन एफ में दिक्कत थी, पर अभी ये तीन सौ लीटर दूध जो है रोज़ पैदा कर रहे हैं और ये बारह हज़ार का दूध रोज़ बेचते हैं। ये पटना में है, तो इनसे आप बात कर लीजिए। अगर आपको एम्ब्रियो चाहिए, क्या कहते हैं इसके जर्सी या इसके हॉलिस्टीन फ्रीजन के, तो ये भी अवेलेबल है और ये इसके सेक्स एम्ब्रियो अवेलेबल है। दस हज़ार रुपये का, दस हज़ार, दस हज़ार रुपये का एक एम्ब्रियो आता है। तो मैंने तो उनसे क्या कहते हैं पांच एम्ब्रियो ख़रीद के ले रखे हैं। इनका नंबर है, ये सचिन जी है और ये सप्लाई करते हैं एक्यूवेलेंस का, जिसका नंबर नाइन जीरो दो सौ पचहत्तर तेईस पाँच सौ तीन है। वो नीचे दिया जा रहा है नाइन जीरो दो सौ पचहत्तर तेईस पाँच सौ तीन। इनको आप सचिन जी को, सचिन जी हैं, ये एक्विवेलेंस है कंपनी, ये एम्ब्रियोज देते हैं। तो ये कितने ही पांच एम्ब्रियो दे देते हैं पचास हज़ार के, हम आप लेकर रख सकते हैं। एम्ब्रियो रखने की ट्रेनिंग हम देते हैं, आप कभी भी आइए, हम आपको एक दो दिन में ट्रेन करते हैं कैसे रखते हैं। एम्ब्रियो फ्लश करना भी बताते हैं हम और एम्ब्रियो रखना भी बताते हैं। तो आप अगर इंसेमिनेटर है या यही वर्कर है तो आ जाइए, आपको बता देंगे। इसके लिए आप seven nine seven nine eight four eight three three two पर संपर्क करिए। धन्यवाद, आपने सुना।